तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम जब भी आते हैं नई जानकारी, एक नई अपडेट लेकर आपके सामने आते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं एक और नई जानकारी, एक और नई अपडेट। दोस्तों, इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस, ताकि आगे आने वाली हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वेटनरी डिप्लोमा की, जहां पर आपकी CLC राउंड की काउंसलिंग के लिए सिलेक्ट सीटों का विवरण आ चुका है। फ्री सीट कितनी बची हुई है, पेमेंट सीट कितनी बची हुई है, सारी जानकारी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, पहले हम बात कर लेते हैं फ्री सीट की। पशुपालन पत्रोपदी पाठ्यक्रम दो वर्षीय ये कोर्स है, स्ववित्तीय पाठ्यक्रम है। इसमें पांच College मिलते हैं आपको, जबलपुर, महू, रीवा, मुरैना, भोपाल। ये College दिए हुए हैं। ये जनरल है, ये ईडब्ल्यूएस है, ये जनरल फीमेल है, एससी मेल है, एससी फीमेल है। ये आपकी या कैटेगरी दी हुई है। अगर हम बात करें टोटल खाली सीटों की तो आपको बाईस सीटें यहाँ पर मिल जाएंगी अलग अलग कैटेगरी से, अलग अलग College में। जनरल मेल की अगर हम बात करें तो एक सीट फ्री है जो कि है रीवा College में। जनरल ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करें तो चार सीटें आपको रिक्त मिल जाएंगी। वहीं अगर हम बात करें ओबीसी मेल की तो यहाँ पर जीरो सीटें हैं, यहाँ पर एक भी सीट खाली नहीं है फ्रेंड्स। तो जितने लोगों ने भी पेमेंट सीट के लिए ना किया, नोट टिक किया है और ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो वो काउंसलिंग में ना ही आए, क्योंकि खाली सीटें बची नहीं हैं। और हम देख लेते हैं पेमेंट सीट का गणित सारा। तो पेमेंट सीट का गणित समझने के लिए आप ये तालिका ध्यान से देख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर टोटल सीट बची हुई है उन्नीस, जहाँ पर आप देख सकते हैं जनरल की दो हैं, ईडब्ल्यूएस की तीन है, जनरल फीमेल की सात हैं। आप देख सकते हैं कैटेगरी वाइज यहाँ पर सीटें दी हुई हैं, यहाँ पर ये कॉलेजेस लिखे हुए हैं, तो आप ध्यानपूर्वक इसे देख लीजिएगा। अब हम देखते हैं फ्रेंड्स इसकी प्रोसेस क्या है, काउंसलिंग में आप भाग कैसे ले सकते हैं। तो नियम हम पहले भी देख चुके हैं, वही है लगभग लगभग जो B V S C and A H वाले स्टूडेंटों के लिए थी। तो पहले हम देखें, आपको स्वयं आना पड़ेगा। आप जिन लोगों ने भी इसमें सी आर I S P के माध्यम से काउंसलिंग कराया था, एडमिशन नहीं हुआ है, वो सब इसके लिए पात्र हैं। काउंसलिंग की तिथि छः तीन दो हज़ार इक्कीस है, जिसमें आपको स्वयं ही आना पड़ेगा। चौथा है, आपको लेट नहीं आना है, क्योंकि अगर आप विलंब से आएंगे तो इसकी जिम्मेदारी आपकी होगी अगर आपको सीट नहीं मिलती है। अगर आपके अच्छे नंबर हैं फिर भी आप लेट आते हैं तो आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। इसलिए दोस्तों कोशिश करें कि आप समय से पहले वहां पर पहुंच जाएं। <clears throat> अगर हम बात करें पांचवें पॉइंट की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभ्यर्थी जिन्होंने प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय चरण में ऑफलाइन काउंसलिंग के द्वारा प्रवेश लिया, वे स्पॉट काउंसलिंग में सम्मिलित हेतु पात्र हैं, परंतु महाविद्यालय का परिवर्तन मेरिट के आधार पर ही, ही किया जाता है। काफ़ी स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर मेरा College चेंज हो जाएगा, तो मैं आपको बता दूं अगर आपकी अच्छी रैंक है और अगर आपकी अच्छी रैंक है और आप College बदलना चाहते हैं तो आप अपग्रेडेशन करा सकते हैं। इस काउंसलिंग में आप ज़रूर भाग लीजिएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर क्योंकि ये पाँचवें पॉइंट में साफ दे रखा है कि अगर आप College चेंज कराना चाहते हैं, आपके अच्छे नंबर हैं, तो आपका College चेंज हो जाएगा, जिसे हम अपग्रेडेशन बोलते हैं फ्रेंड्स। वहीं अगर हम बात करें छठे पॉइंट की, तो पशुपालन पत्रोपधि पाठ्यक्रम में Dahet 2020 की प्रावीण्य सूची एवं प्रतीक्षा सूची के आधार पर सीट आवंटन किएगा, किया जाएगा। प्रवेश हेतु Dahet 2020 की रूल बुक जो आपको मिली थी फ्रेंड्स, आपने जब एंट्रेंस एग्जाम दिया होगा वही नियम इस पर लागू होंगे। ये आठवां पॉइंट आप ध्यान से देख लीजिएगा फ्रेंड्स, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है आप सबके लिए। पेमेंट सीट पर मेरिट के आधार पर उन्हीं अभ्यर्थियों को प्रवेश की पात्रता होगी जिन्होंने प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड भोपाल को आवेदन करते समय पेमेंट सीट के ऑप्शन पर टिक किया होगा या यस लिखा होगा एवं पेमेंट सीट अंकसूची उपलब्ध करेगा। इसके साथ ही अभ्यर्थियों का नाम प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा पेमेंट सूची में अनिवार्य रूप से होना चाहिए। तो अगर आपने पेमेंट सीट के लिए ना किया है तो आप इस सीट के लिए एलिजिबल नहीं हैं। तो फ्रेंड, जितने लोगों ने पेमेंट सीट के लिए सही का टिक लगाया है या यस लिखा है तो वो काउंसलिंग में ज़रूर भाग लें, आपका एडमिशन आसानी से हो सकता है क्योंकि पेमेंट सीट नहीं भरती हैं, अक्सर हमने देखा है लास्ट ईयर की। अगर हम बात करें फ्रेंड्स नवे पॉइंट की, तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स का डिटेल दी हु, दिया हुआ है। Dahet 20 की मार्कशीट, आपका रिजल्ट, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट। वहीं अगर हम बात करें और डॉक्यूमेंट्स की, तो आपका टीसी, माइग्रेशन, तत्काल की चार पासपोर्ट साइज फ़ोटो, आपका जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का प्रमाण पत्र, अगर आपका गैप हुआ है तो आपका गैप सर्टिफिकेट, आपका रक्त पंजीयन समूह। और फ्रेंड्स यहाँ हम बात करें इसके तो फिर आय प्रमाण पत्र आपको लगेगा वित्तीय वर्ष 2019-20 का, आपका आधार कार्ड। आप यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा, आपको दो छाया प्रति यहाँ पर लगने वाली हैं जिनकी आपको फोटो कॉपी लाना है। अगर आपके पास कोई भी मूल डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो फिर आप उनका शपथ पत्र वहीं से बनवा के लाएं, क्योंकि फ्रेंड्स अगर आप सोचेंगे कि मैं हस्तलिखित एप्लीकेशन वहां पर लगा दूंगा तो वो एप्लीकेशन नहीं लगेगी, आपको एडवोकेट के सील साइन वाला ही यहाँ पर एफिडेविट लगेगा। फ्रेंड्स अब हम देख लेते हैं शुल्क का विवरण। शुल्क निर्धारित तिथि में प्रवेश हेतु अनिवार्य रूप से जमा करना होगा। कुल शुल्क भुगतान की पावती प्रस्तुत करने पर ही अभ्यर्थी आवंटन संस्था में प्रवेश के लिए पात्र होंगे। फ्रेंड्स ये दसवां पॉइंट आप ध्यान से देख लीजिएगा। अभ्यर्थी निम्नलिखित आवश्यक शुल्क के साथ उपस्थित होंगे। शुल्क आपको कल ही लगेगी, दसवें पॉइंट में इन्होंने ये बताया है फ्रेंड्स। आइए डिटेल से देख लेते हैं। ये शुल्क दिया हुआ है चौंतीस हज़ार सात सौ फ्री सीट के लिए, चौवन हज़ार सात सौ पेमेंट सीट के लिए। आपको प्रवेश के दिन ही जमा करना अनिवार्य होगा। ये शुल्क दिया हुआ है और ये शुल्क वापसी पर हम बात कर चुके हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वेटनरी डिप्लोमा की काउंसलिंग से रिलेटेड और कोई नई जानकारी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकती हैं।